नमस्कार, News India देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं नितिशा बंसल। न्यूज मॉर्निंग इंडिया में आपका स्वागत है और दिन भर की बड़ी खबरों पर रहेगी हमारी नजर। आज पीएम मोदी इंदौर में एशिया के सबसे बड़े बायो सीएनजी प्लांट का वर्चुअली लोकार्पण करेंगे, तो वहीं तीसरे चरण के मद्देनजर यूपी में बीजेपी के दिग्गजों का दौरा रहेगा। अमित शाह रायबरेली, लखनऊ में गरजेंगे। पूर्वी यूपी में राजनाथ ताबड़तोड़ जनसभा करेंगे, तो वहीं जेपी नड्डा सुल्तानपुर अमेठी का दौरा करेंगे। सीएम योगी के आज तूफानी कार्यक्रम है। पीलीभीत, सीतापुर, लखनऊ के दौरे पर रहेंगे सीएम। तो अखिलेश यादव 3 जिलों में कार्यकर्ता सम्मेलन करेंगे। रूस यूक्रेन विवाद के बीच संयुक्त राष्ट्र महासचिव की बड़ी चेतावनी भी सामने आई है। यूएन प्रमुख ने कहा, दोनों देशों में युद्ध हुआ तो भयानक तबाही होगी। यूक्रेन विवाद पर अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने बयान दिया है। कमला हैरिस ने कहा कि america हर हाल में बाल्टिक देशों की रक्षा करेगा, चाहे परिणाम जो भी हो। हालांकि इन खबरों पर रहेगी हमारी नजर, लेकिन उससे पहले इस वक्त बात करेंगे एक अहम खबर की। रूस यूक्रेन विवाद के बीच आई है बड़ी खबर। पूर्वी यूक्रेन के डोनेस्क में जोरदार धमाका हुआ है। गैस पाइपलाइन में लगी है भीषण आग। रूस की यूक्रेन से युद्ध की आशंका बढ़ी। 24 घंटे में 600 मोर्टार दागे गए हैं। राइटर्स के से जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक 600 मोर्टार दागे गए हैं बीते 24 घंटे में। putin का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन शुरू हो गया है। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। रूस यूक्रेन विवाद के बीच पूर्वी यूक्रेन के डोनेस्क में जोरदार धमाका हुआ है। गैस पाइपलाइन में यहां आग लग गई है। भीषण आग की तस्वीरें सामने आई हैं। गैस पाइपलाइन में ये आग लगी है। रूस की यूक्रेन से युद्ध की आशंका और भी ज्यादा बढ़ गई है। बीते 24 घंटे में 600 मोर्टार दागे गए हैं। putin का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन शुरू हो गया है। एक और अहम खबर, ब्रिटेन पर मंडराया यूनस तूफान का खतरा। भयावह तूफान के साथ आ सकती है बाढ़। ब्रिटेन में रेड अलर्ट जारी। 167 उड़ानें रद्द। 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रहा है तूफान।
तो लगातार तूफान बढ़ता ही जा रहा है, अपनी रफ्तार 160 किलोमीटर कर चुका है ये तूफान और इस बीच कई उड़ानें रद्द कर दी गई हैं। ब्रिटिश सेना को तैयार रहने के आदेश दे दिए गए हैं। ब्रिटेन पर शक्तिशाली यूनिस तूफान का खतरा मंडरा रहा है। यहां 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दक्षिण पश्चिम दिशा की तरफ ये बढ़ रहा है। मौसम विभाग ने देश में रेड अलर्ट जारी कर दिया है। इसके साथ ही सेना को भी तैयार रहने के आदेश दे दिए गए हैं। तूफान के कारण पश्चिमी इंग्लैंड में बाढ़ की चेतावनी जारी की गई है। इसका ज्यादा असर डेवोन और कॉर्नवाल में देखा जाएगा।